Hello students, welcome to my class. आज के क्लास में हम लोग समाजशास्त्र के क्षेत्र में field work या कार्य क्षेत्र का क्या महत्व है, ये हम पढ़ने जा रहे हैं। तो आज हम अपना चैप्टर नंबर सिक्स सेवनटीन शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें कि हम समाजशास्त्र में क्षेत्र कार्य का महत्व इस टॉपिक पर चर्चा करेंगे। Significance of field work in sociology. तो आइए देखते हैं समाजशास्त्र में क्षेत्र कार्य का क्या महत्व है। इसके लिए हम सबसे पहले जान लें कि क्षेत्र कार्य का अर्थ क्या है, मीनिंग क्या है। क्षेत्र कार्य का अर्थ समाज के उस क्षेत्र या भाग से है जहाँ पर समाजशास्त्री या अध्ययनकर्ता को अपना अध्ययन करना होता है। यह क्षेत्र गांव, कस्बा, नगर या उसका भाग या जनजातीय क्षेत्र या कारागार या इसी प्रकार का कोई समूह हो सकता है। कार्य का अर्थ है अध्ययन या अनुसंधान कार्य, जिसमें तथ्यों या आंकड़ों का संकलन, निरीक्षण, परीक्षण आदि किया जाता है। इस रूप में मोटे तौर पर क्षेत्र कार्य या field work निरीक्षण, परीक्षण की वह वैज्ञानिक पद्धति है जो कि किसी सामाजिक समूह या सामाजिक जीवन के किसी भी एक पक्ष या घटना के संबंध में वैज्ञानिक अध्ययन करने में प्रयुक्त होती है। और भी सरल शब्दों में कहा जा सकता है कि क्षेत्र कार्य में किसी भी विशेष क्षेत्र के व्यक्तियों के रहन सहन तथा कार्य करने की दशाओं से संबंधित तथ्य एकत्रित करके उनके वैज्ञानिक अध्ययन किए जाते हैं। ठीक है, तो अब हम देख लेते हैं कि क्षेत्र कार्य की प्रकृति या विशेषताएं क्या हैं। तो क्षेत्र कार्य की सबसे प्रमुख विशेषता यह है कि इसके माध्यम से हम सामाजिक घटनाओं के बारे में स्वयं देखकर, परख कर, निरीक्षण या परीक्षण के द्वारा ही एक उचित निष्कर्ष निकाल सकने में के काबिल होते हैं या निकाल पाना संभव होता है। क्षेत्र कार्य के द्वारा अलग अलग समाजों के अध्ययन किया जाना संभव है। अलग अलग समाजों के अलग अलग संस्कृति, अलग अलग रीति रिवाज होते हैं, तो उनका हम अपने सर्वेक्षण के माध्यम से अध्ययन करते हैं। अब देख लेते हैं समाजशास्त्र में क्षेत्र कार्य का क्या महत्व है। ठीक है, वास्तव में इस तथ्य से इनकार नहीं किया जा सकता है कि आज के समय में किसी भी विज्ञान को केवल सैद्धांतिक ज्ञान के आधार पर उपयोगी हम नहीं मान सकते हैं। उनका जीवन में उपयोगी होना भी आवश्यक है। इस दृष्टिकोण से समाजशास्त्र की एक शाखा व्यवहारिक समाजशास्त्र या प्रैक्टिकल Sociology विकसित हो गई है और इसके माध्यम से समाज की जटिल समस्याओं, जनजातीय व दुर्बल वर्ग के कल्याण, विकास योजनाओं का निर्माण, नवीन सामाजिक परिवर्तनों के सामंजस्य से सामंजस्य आदि के बारे में वैज्ञानिक एवं व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त किया जाता है।
इस जटिल कार्य में क्षेत्र कार्य का अत्यधिक महत्व है। अब क्षेत्र कार्य कहाँ कहाँ उपयोगी है हम देख लेते हैं। नवीन सामाजिक परिस्थितियों के अनुकूलन करने में क्षेत्र कार्य सहायक होता है। सामाजिक तथ्यों का संकलन हम इसके माध्यम से कर सकते हैं। सामाजिक समस्याओं का व्यवस्थित एवं वैज्ञानिक अध्ययन किया जा सकता है। कार्य कारण संबंध की खोज में सहायक होता है। सामाजिक सिद्धांतों की पुनः परीक्षा की जा सकती है। श्रमिक वर्ग की दशाओं का अध्ययन किया जा सकता है। ग्रामीण पुनर्निर्माण में सहायक होता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि भारतीय जनजाति कल्याण हेतु भी योजनाएँ बनाने में ये सहायक होता है। सामाजिक परिवर्तनों का अध्ययन क्षेत्र कार्य के माध्यम से हम कर सकते हैं। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि विभिन्न समाज के हर एक क्षेत्र में जो भी हम अध्ययन कर रहे होते हैं वर्तमान समाज का, तो उसमें क्षेत्र कार्य ही सर्वाधिक उपयोगी एवं सहयोगी विधि है, जिसके माध्यम से समाज के सही दर्पण को या समाज के सही रूप को हम अपने रिपोर्ट में प्रस्तुत कर सकते हैं। क्षेत्र कार्य में समाजशास्त्र में क्षेत्र कार्य नवीन सामाजिक परिस्थितियों से अनुकूल करना, अनुकूलन करने में सहायक होता है। यह सामाजिक तथ्यों का संकलन क्षेत्र करता है और सामाजिक समस्याओं का वैज्ञानिक अध्ययन के साथ साथ उसका निदान करने में भी सक्षम होता है। क्षेत्र कार्य कार्य कारण संबंध की खोज में, सामाजिक सिद्धांतों की पुनः परीक्षा में, ग्रामीण पुनर्निर्माण में, जनजाति कल्याण के लिए योजनाएँ बनाने में, सामाजिक परिवर्तनों का अध्ययन करने आदि में विशेष रूप से सहायक होता है, ये हमने देखा। तो इस अध्याय में हमने यही देखा कि समाजशास्त्र में क्षेत्र कार्य क्यों महत्वपूर्ण है और किस प्रकार से ये समाज के लिए उपयोगी है। तो आज के क्लास के लिए इतना ही है, ये हमारा चैप्टर यहीं समाप्त होता है और अगले क्लास में हम क्षेत्र कार्य के का महत्व जो है, इससे संबंधित जितने भी एमसीक्यू हमारे होते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, उनको हम सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।